Welcome to studinix. studinix पे मैं Santosh sir आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। आज के लेक्चर में फ्रेंड्स हम number system यानी संख्या पद्धति का Part 5 पढ़ेंगे। इससे पहले हमने Part 4 तक इस चैनल पे पढ़ा रखा है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो हमारे चैनल पे जाइए, पहले उसको वॉच करें, उसके बाद ये वॉच करेंगे तो आपको काफ़ी हद तक समझ में आ जाएगा। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। देखिए आपके सामने प-, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका होगा, इसको सॉल्व करिए और बताइए इसका आंसर क्या होगा। देखिए फ्रेंड्स हमने क्वेश्चन लिख लिया है। क्वेश्चन क्या है, दो सात छः और यक्स एक। क्या है क्वेश्चन में, तीन से विभाज्य है तो यक्स के संभावित मानों का योग बताइए। तो यानी ये क्या है, तीन से विभाज्य है, ठीक है, तीन से विभाज्य है। अब आपको हमने Part 2 पढ़ाते हुए आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था, विभाजकता के नियम, यानी दो से विभाजकता के नियम क्या है, तीन से क्या है, यानी नाइन्टी तक, नाइनटीन तक हमने आपको बताया था, उन्नीस तक विभाजकता के नियम बताया था। तो अगर आपको लर्न है तो आज की वीडियो के सभी क्वेश्चन हम विद इन फाइव सेकंड में सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपका ये पहला क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। देखिए फ्रेंड्स आज का जो वीडियो है वो प्री मेंस दोनों के लिए, चाहे आप सीजीएल का मेंस दे, चाहे सीजीएल का प्री दे, या कोई भी वनडे एग्जाम का पेपर दे। तो देखिएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन में यही कहा है, दो सात छः यक्स एक तीन से विभाज्य है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, तीन से विभाजकता के रूल लगाएंगे, तीन से विभाजकता, तीन से विभाजकता के रूल लगाएंगे। अब रूल क्या है, देखिए फ्रेंड्स अगर आपको पता होगा रूल तो क्या होता है, आंकिक योग, उसके बाद आंकिक योग करके तीन से बटा कर देंगे। अब आंकिक योग क्या हो जाएगा, दो प्लस सात प्लस छः प्लस यक्स प्लस वन, और बटे में क्या हो जाएगा, दो, सॉरी तीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स क्योंकि तीन से हमें विभाज्य करना है तो काउंट करते हैं, तो दो और सात क्या हो जाएगा, नौ, नौ छः पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, यानी सोलह प्लस एक्स आ गया। उसके बाद बटे में क्या हो जाएगा, तीन। अब देखिए जो संभावित मान होते हैं वो एक से कहाँ तक लिए जाते हैं, नाइन तक, ठीक है। ये आप लोग ध्यान रखिएगा कि संभावित मान एक से नाइन तक लिए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए अब सोलह में कौन सा ऐसा नंबर हम काउंट कर दें ताकि वो तीन से क्या हो, डिविजुअल हो जाए। अगर एक करेंगे, अगर एक करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, सोलह एक सत्रह, तो ये तीन से डिविजुअल नहीं है। तो अब क्या करेंगे, दो को काउंट करेंगे, तो देखिएगा दो को अगर सोलह में काउंट कर देते हैं तो ये हो जाता है हमारा अट्ठारह, तो ये क्या है, दो से सॉरी तीन से डिविजुअल है।
उसके बाद चलते हैं अगला देखते हैं। अगर हम सोलह में क्या करें, अगर हम पाँच को काउंट करते हैं, तीन को काउंट करेंगे तो ये उन्नीस हो जाएगा, तीन से नहीं डिविजिबल होगा, ठीक है। और चार को करेंगे तो ये हो जाएगा दस, उसके बाद ये हो जाएगा बीस, चार सोलह चार बीस हो जाएगा, तो भी तीन से नहीं डिविजिबल है। अगर हम पाँच को काउंट कर देते हैं तो सोलह पाँच इक्कीस हो जाएगा, तो ये क्या है, तीन से डिविजिबल है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स अगला क्या होगा, अगला अगर हम सात को काउंट करते हैं तो कितना हो जाएगा, सोलह सात बाईस हो जाएगा, सोलह सात बाईस, तो ये भी तीन से नहीं डिविजिबल है। उसके बाद आठ काउंट करेंगे तो सोलह आठ क्या हो जाएगा, चौबीस, क्या हो जाएगा, चौबीस, तो ये क्या है, तीन से डिविजिबल है, यानी हमारा तीन संभावित मान आ गया। अगर नौ नौ को काउंट कर देते हैं तो ये पच्चीस हो जाएगा, सोलह नौ पच्चीस हो जाएगा, तो ये क्या होगा, तीन से डिविजिबल नहीं होगा। यानी हमारा क्या होगा संभावित मान, दो प्लस पाँच प्लस आठ। अब इनको काउंट करेंगे क्योंकि योग पूछा है तो इनको हम काउंट कर देंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, आठ दो दस पाँच पंद्रह, यानी पंद्रह हो जाएगा संभावित मानों का योग, जो आपके क्वेश्चन में पूछा था। तो I hope ये क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा। तो चलिए चल तो चलिए इसी सीक्वेंस में हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू के पास। देखिएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने आ चुका है, इसको जल्दी से सॉल्व करिए और बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर टू देखिएगा, आपके आप सामने आ चुका है, बहुत ही अच्छा प्यारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टू, इसको सॉल्व करिए। क्वेश्चन नंबर टू में क्या कहा है, यदि पाँच चार तीन दो यक्स और सात तीन नौ से विभाज्य हो तो यक्स के स्थान पर क्या होगा। ठीक है, यक्स के स्थान पे क्या होगा यही पूछ रहा है। पाँच चार दो, पाँच चार तीन दो है, पाँच चार तीन दो, यहाँ पे यक्स है, उसके बाद सात है। ठीक है, ये कह रहा है नौ से विभाज्य है, नौ से विभाज्य है, तो बताइए यक्स के जगह पे क्या होगा, यही पूछ रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको अगर आपको नौ से विभाजकता के नियम आपको पता है, नौ से अगर विभाजकता के नियम पता है तो ये क्वेश्चन आप विद इन फाइव सेकंड में कैसे सॉल्व करेंगे। देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे लगाएंगे नौ से विभाजकता के नियम, तो क्या होते हैं, इनका आंकिक योग, यानी आंकिक योग क्या हो जाएगा, five plus four plus three plus two plus x और प्लस सेवन, और बट्टे में क्या हो जाएगा, नाइन से डिविजिबल होगा। ठीक है, नाइन से डिवाइड करेंगे। अब देखिएगा पाँच और चार नौ, नौ तीन बारह दो चौदह, चौदह सात क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखिए इक्कीस, ठीक है, और प्लस हो जाएगा यक्स बटे में आपका नौ हो जाएगा, ठीक है। अब बताइए इक्कीस में ऐसा कौन सा नंबर हम काउंट करें जो नौ से डिविजिबल है। तो जब भी फ्रेंड ऐसा क्वेश्चन रहे तो अगर दो को काउंट करेंगे बाईस हो जाएगा, नौ से नहीं है। तीन को काउंट करेंगे तो चौबीस हो जाएगा, नौ से नहीं है, यानी हमारा कितना काउंट करना पड़ेगा, यक्स के जगह पे सिक्स, यानी सिक्स को अगर हम काउंट कर देंगे तो ये हो जाएगा टू और सेवन हो जाएगा, यानी ट्वेंटी सेवन जो क्या है नौ से डिविजिबल है। तो यानी यही क्या हो जाएगा हमारा यक्स की वैल्यू आपकी आ जाएगी सिक्स, जो हो जाएगी इस क्वेश्चन का आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा क्वेश्चन था, आई होप ये भी समझ में आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अब क्वेश्चन नंबर थ्री के पास। देखिए वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है आप लोग पढ़िए। यदि संख्या 48, 32, 7, अ, यहाँ पे कुछ नहीं है, यानी लुप्त संख्या है, यहाँ पे कुछ नहीं दिया है, यानी प्रश्नवाचक शब्द ऐसे लिख दिया है, और आठ संख्या ग्यारह से विभाज्य हो तो लुप्त अंक का क्या होगा, यानी लुप्त अंक क्या होगा यही बताइए। पहले दिया 48 दिया है, उसके बाद दिया है 32 और 7, उसके बाद आखिरी में दे दिया है आपका क्या एट दे दिया है। उसके बाद ये कह रहा है ग्यारह से विभाज्य है, और यहाँ पे जो नंबर होगा यही बताइए, यहाँ पे कौन सा नंबर होगा यही बताइए। तो आपको पता है ग्यारह से विभाजकता के नियम, तो अगर पता है तो ये क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे विद इन फाइव सेकंड में। कैसे देखिएगा, ग्यारह से विभाजकता, विभाजकता, ठीक है, डिविजिबल, तो क्या होता है इसके नियम देखिए फ्रेंड्स, इसका देखिएगा बहुत ध्यान से देखिएगा। इसका क्या होता है, पहला अंक और जाएगा तीसरा, तीसरे के अंक के बाद जाएगा पांचवा, एक दो तीन चार पांचवा, उसके बाद पांचवे के बाद क्या जाएगा, सातवें पे जाएगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे दूसरे से चलेंगे तो यहाँ पे आएगा किस पे, चौथे पे, चौथे से फिर चलेंगे तो हमारा छठे पे आएगा, ठीक है। यानी चार प्लस तीन प्लस सात और प्लस क्या हो जाएगा आठ, माइनस क्या होगा देखिएगा यहाँ पे आठ, ठीक है, प्लस दो प्लस यहाँ पे नंबर, ठीक है। ये कर लिए क्योंकि यही हमारा रूल होता है। अब सिंपली इनको काउंट करिए तो देखिएगा चार तीन सात, सात दूनी चौदह, छः क्या हो जाए, सौ, चौदह आठ हो जाएगा बाईस, क्या हो जाएगा बाईस, ठीक है, यानी बाईस हो जाएगा। उसके बाद माइनस होगा यहाँ पे आठ दो दस, दस और माइनस यहाँ पे जो नंबर आएगा यही पूछा है। तो अब देखिए बाईस में से दस को माइनस करेंगे तो बचेगा बारह। अब बारह में ऐसा कौन सा नंबर माइनस कर दे जो क्या हो जाए, ग्यारह से डिविजिबल हो जाए, ग्यारह से डिवाइड हो जाए। तो अगर हम बाईस में से एक को माइनस कर देते हैं, ठीक है, तो हमारा हो जाएगा, सॉरी बारह में से एक को माइनस कर देंगे तो हमारा हो जाएगा ग्यारह, जो ग्यारह क्या है, ग्यारह से डिविजिबल है, यानी इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, एक आ जाएगी, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो चलिए इसी सीक्वेंस में बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के पास। अगर अभी तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपको समझ में आ गया है तो हंड्रेड परसेंट है, दूसरे लोगों को भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के पास। आपके सामने आ चुका होगा, इसको सॉल्व करिए और बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर का देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर, यदि सात तीन आठ ए सिक्स ए ग्यारह से भाज्य है तो ए का मान क्या होगा, यही बताइए। दिया है सात तीन आठ ए सिक्स ए क्या है, ग्यारह से विभाज्य है, ग्यारह से विभाज्य है। तो बताइए ए की वैल्यू क्या होगा, यहाँ पे ए की वैल्यू पूछ रहा है क्या होगा। देखिए फ्रेंड्स अगर इसको करेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये सॉल्व होगा। कैसे होगा देखिए, अब यहाँ पे ग्यारह के विभाजकता के रूल लगाएंगे, ठीक है। तो रूल क्या होता है देखिए, पहले का जाएगा तीसरे पे, तीसरे के बाद जाएगा पांचवे पे, यहाँ से चलेंगे तो पहले के बाद जाएगा चौथे पे, चौथे के बाद जाएगा छठे पे, ठीक है। यानी अब देखिए अगर दो वैल्यू पूछे, अगर एक विभाजकता देखिए दो वैल्यू पूछे तो सिंपली क्या करेंगे, पहले इसको आगे लिखेंगे, यानी तीन प्लस ए प्लस ए, ठीक है, माइनस क्या करेंगे सात सात plus eight plus six, sorry यहाँ पे सिक्स होगा, माइनस कर देंगे सिक्स, उसके बाद बराबर इसको कर देंगे जीरो के। जब भी अगर दो नंबर दे तो इसको बराबर कर देंगे जीरो के। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा तीन प्लस टू ए, तीन प्लस टू ए होगा, ठीक है, क्या होगा तीन प्लस टू ए, और उसके बाद यहाँ देखिए माइनस आठ सात पंद्रह छः इक्कीस, यानी माइनस इक्कीस हो जाएगा, ये बराबर होगा जीरो के। अब देखिए इसको और सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे थ्री प्लस टू ए और यहाँ पे एक्स इक्कीस माइनस में है तो उधर जाएगा क्या हो जाएगा प्लस में, यानी इक्कीस। अब ये तीन को उधर ले जाएंगे, माइनस में प्लस में है तो उधर जाएगा माइनस में हो जाएगा, यानी टू ए इक्वल टू इक्कीस माइनस थ्री। इक्कीस में से तीन को माइनस करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा अट्ठारह आ जाएगा। अब ये तीन दो से डिवाइड करेंगे तो दोनों अट्ठारह, यानी ए की वैल्यू आपकी आ जाएगी नाइन, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। ए पूछा था तो ए की वैल्यू यहाँ पे नाइन लिख दीजिए, ठीक है। तो चलिए ये भी क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते तो ले लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका होगा। इसको जल्दी से आप लोग सॉल्व करिए, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स। जल्दी से वीडियो को पॉज करिए और क्वेश्चन को सॉल्व करिए, अगर आ रहा है तो, नहीं आ रहा है तो हम बताएंगे ही। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव में दिया है यदि सिक्स अंकों वाली संख्याएं यक्स तीन पाँच छः दो चार और एक दो पाँच सात वाई और फोर क्रमशः ग्यारह और बहत्तर से विभाज्य है तो five x minus two y कोष्टक में है का मान क्या होगा यही बताइए। तो देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको दो इक्वेशन दिया है, इसको पहले सॉल्व करेंगे उसके बाद इसका आंसर निकालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पहले लिखेंगे, यहाँ पे फाइव यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। पहला है एक्स, एक्स तीन पाँच छः दो चार, ये पहला इक्वेशन है, ठीक है। और दूसरा इक्वेशन में क्या दिया है, एक दो पाँच सात वाई और फोर दिया है। ये हमारा बहत्तर से विभाज्य है, बहत्तर से विभाज्य है, और ये वाला क्या है, ग्यारह से विभाज्य है, ठीक है। ये ये वैल्यू हमारा ग्यारह से विभाज्य है और ये क्या है, बहत्तर से विभाज्य है। तो पहले इसको अगर सॉल्व करते हैं तो देखिएगा ग्यारह के विभाजकता के रूल क्या होते हैं, पहले से जाएगा दूसरे पे, सॉरी पहले से जाएगा तीसरे पे, तीसरे के बाद से जाएगा पाँचवें पे, उसके बाद दूसरे से जाएगा चौथे पे, चौथे के बाद जाएगा छठे पे, ठीक है। अब देखिए पहले क्या करेंगे, देखिए फ्रेंड जब भी ऐसा क्वेश्चन दे तो पहले कौन सी वैल्यू लिखते हैं, जो वैल्यू दिया रहता है। तो देखिए यक्स प्लस पाँच प्लस सात प्लस दो, यक्स प्लस पाँच प्लस दो माइनस क्या करेंगे यहाँ पे तीन प्लस छः और प्लस चार को माइनस कर देंगे और बराबर जीरो के कर देंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे करेंगे तो ये हो जाएगा x प्लस सात और माइनस छः चार दस तीन तेरह माइनस तेरह बराबर ज़ीरो हो जाएगा। अब तेरह को उस साइड ले जाएंगे तो x प्लस सात इजकल टू तेरह आ जाएगा, ठीक है। अब x बराबर तेरह माइनस सात हो जाएगा, तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ जाएगी, सात छः तेरह, यानी तेरह में से सात माइनस करेंगे तो छः आ जाएगा। यहाँ पे x की वैल्यू सिक्स आ गई। अब इसको सॉल्व करेंगे तो अब देखिए बहत्तर से अगर डिविजिबल है, ये नंबर बहत्तर से डिविजिबल है तो क्या होगा, अब बहत्तर का फैक्टर एट और मल्टीप्लाई नाइन होता है, यानी आठ नौ बहत्तर, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर है। उसके बाद देखिए यहाँ पे पहले क्या करेंगे, आठ का विभाजकता के रूल लगाएंगे, या तो आप आठ का लगा दीजिए या तो नाइन का लगा दीजिए, ठीक है। तो हम आठ का लगाएंगे क्योंकि नाइन का आप कई बार लगा चुके हैं। तो देखिए आठ के विभाजकता के रूल क्या होते हैं, इनके जो कोई भी नंबर का तीन नंबर अगर आठ से विभाज्य है तो वो संख्या क्या होगी, आठ से विभाज्य होगी, यानी तीन का नंबर, तीन नंबर क्या है, सेवन वाई और फोर है, यही है। अब इसको करेंगे आठ से डिवाइड, ठीक है। तो आठ से डिवाइड करते हैं तो इसका देखिए y की जगह पे क्या है जो आठ से पूरी पूरी डिवाइड हो जाए ये नंबर। तो देखिए करते हैं, तो देखिएगा अगर आठ नवा बहत्तर करेंगे तो आठ नवा बहत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी जगह पे ऐसा कौन सा नंबर ले जो उसके बाद यहाँ पे बचने के बाद ये चार पूरा तरीके से आठ से डिवाइड हो जाए। तो अगर हम y की जगह पे क्या ले लें, y की जगह पे अगर एट ले लें तो आठ नौ बहत्तर, अठहत्तर में से बहत्तर चले चला गया तो बचेगा क्या, छः, तो हो जाएगा चौंसठ, तो आठ अठाए चौंसठ, यानी यहाँ से y की वैल्यू आपकी आ जाएगी कितनी, एट आ जाएगी, ठीक है। अब देखिए आपको y की x की भी वैल्यू मिल गई है, y की पूछा क्या है, five x minus two y, यही पूछा है। तो अब सॉल्व करते हैं, तो five multiply six minus two multiply eight, तो अब इसको करते हैं तो ये हो जाएगा तीस माइनस पाँच छः तीस और दो चौके दो, दो चौ आठ है सोलह, सोलह हो जाएगा, ठीक है। अब तीस में से सोलह को माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा चौदह, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा क्वेश्चन था, आई होप ये भी क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सिक्स और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको जल्दी से आप लोग सॉल्व करिए, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। इसी टाइप का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ध्यान से करिए ताकि आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाए। और इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन आएंगे इसका हम प्रैक्टिस सेट शाम तक अपलोड कर देंगे, ठीक है, तो उसको देख लीजिएगा, ठीक, या तो सुबह में आपको मिल जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने आ चुका है। यदि दस अंकों की संख्या पाँच चार तीन दो वाई सत्रह वाई नाइन यक्स संख्या बहत्तर से विभाज्य है तो five x minus four y का मान क्या होगा, यही बताइए। तो पहले नंबर क्या लिख लेंगे, question number six, four five four three two y सत्रह उनचास एक्स, ठीक है, ये क्या है, बहत्तर से विभाज्य है। अगर ये बहत्तर से विभाज्य है तो आठ और नौ से भी क्या होगी, विभाज्य होगी, क्योंकि ये बहत्तर का फैक्टर आठ और नौ होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन है, तो पहले क्या करेंगे, पहले एट का रूल लगाएंगे, मतलब एट के विभाजकता के नियम लगाएंगे, उसके बाद किसी की वैल्यू या एक्स की या वाई की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले एट का विभाजकता के नियम लगाते हैं। तो एट के क्या, तो एट के विभाजकता के रूल्स क्या हैं, यानी कोई भी नंबर के पीछे का तीन अंक अगर आठ से विभाज्य है तो वह संख्या क्या होगी, आठ से विभाज्य होगी। तो अब देखिए फोर्टी नाइन एक्स लिख लेंगे, उसके बाद इसको आठ से विभाज्य करेंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, आठ छंग अड़तालीस, आठ छंग अड़तालीस, यानी एक बच रहा है। तो अब एक में ऐसा कौन सा नंबर यहाँ पे ले जो आठ से विभाज्य हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा नंबर हम लेंगे, सबसे छोटा सिक्स होगा, तो आठ दूनी सोलह, यानी यहाँ पे क्या आ गया, यक्स की वैल्यू आपकी आ जाएगी सिक्स, ठीक है। कंफर्म है आपको, क्योंकि हमने इससे पहले इस क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन किए थे। अब यहाँ से नौ के विभाजकता के रूल लगाएंगे, ठीक है। तो क्योंकि हमें y की भी वैल्यू चाहिए, तो नौ के विभाजकता के रूल्स क्या होते हैं, सभी संख्याओं के आंकिक योग। तो यहाँ पे देखिएगा five plus four plus three plus two plus y plus one plus seven plus four plus nine plus six हो जाएगा, क्योंकि x की वैल्यू हमने सिक्स निकाला है। तो अब सभी को काउंट करने के बाद क्या करेंगे, हम नाइन से डिवाइड करेंगे। तो देखिएगा काउंट करते हैं, पाँच चार नौ तीन बारह दो चौदह, चौदह एक पंद्रह सात, पंद्रह सात बाईस, बाईस चार छब्बीस और छब्बीस चार चालीस, छब्बीस, छब्बीस चार तीस, पाँच पैंतीस, पैंतीस और पाँच इकतालीस, सॉरी एक पैंतीस छः इकतालीस, इकतालीस प्लस क्या हो जाएगा, यहाँ पे y दिया है तो y लिख लीजिए, और बट्टे में क्या हो जाएगा नाइन। अब बताइए y, यहाँ पे y की वैल्यू ऐसे क्या लिखें जो इकतालीस में काउंट करने के बाद नौ से डिवाइड हो जाए। तो y की जगह पे हम क्या लिख लिखेंगे, फोर लिखेंगे। अगर फोर से कोई भी कम नंबर लिखेंगे तो वो क्या होगा, नौ से नहीं डिवाइड होगा। तो देखिएगा फ्रेंड्स, अब देखिए इकतालीस से चार काउंट कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा पैंतालीस और बटे में नौ हो जाएगा। तो ये नौ पचे पैंतालीस, यानी नौ से डिविजिबल है पूरा। तो यानी y की वैल्यू हम क्या लेंगे, y की वैल्यू लेंगे फोर।
क्वेश्चन में क्या पूछा है देखिएगा, क्वेश्चन में आपसे यही पूछा है कि five x minus four y, five x minus four y, ठीक है। तो अब फाइव मल्टीप्लाई एक्स की value six minus four multiply y की वैल्यू फोर, तो यहाँ पे फोर ले लेंगे। अब पाँच छंग तीस माइनस चार चौका सोलह, तीस में से सोलह को माइनस कर देंगे तो हमारा बचेगा चौदह, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो चलिए ये भी क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा। तो कल पार्ट फोर था और आज हमारा पार्ट फाइव है। इन दोनों का प्रैक्टिस सेट आपको शाम को या सुबह में मिल जाएगा, तो प्रैक्टिस कर लीजिएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी देखना मत भूलिएगा। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। जय हिंद, थैंक यू.